Good morning students, welcome to our channel Maruti Mathematics. I am your teacher Jyan Bhatia. तो आज हम जो है 16 जून के 10 current affairs के क्वेश्चंस करेंगे, तो इनको ध्यान से पढ़िएगा और अच्छे से याद कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन क्या है? मदर डेयरी की शाखा सफल ने ताज़े फल और सब्जियों की होम डिलीवरी के लिए किस कंपनी के साथ साझेदारी की है? तो मदर डेयरी की जो शाखा है सफल, उसने जो ताज़े फल और सब्जियों की जो होम डिलीवरी है उस उसे करने के लिए कौन सी कंपनी के साथ जो है साझेदारी की है? हमारे ऑप्शंस क्या है? स्विगी, जोमैटो, जिब्रेरा या फिर डोमिनोज। तो हमारा आंसर क्या है? जोमैटो। तो क्या कहते हैं, मदर डेयरी की शाखा सफल ने दिल्ली एनसीआर के कुछ चुने हुए स्थानों पर उपभोक्ताओं को ताज़े फल और सब्जियों की होम डिलीवरी उपलब्ध कराने के लिए जोमैटो के साथ साझेदारी की है। तो इसे जो है दिल्ली के जो कुछ चुने हुए हिस्से हैं वहाँ पर ये सुविधा लागू होगी। तो जिसके पहले चरण में दिल्ली एनसीआर के कुछ चुनिंदा स्थानों में 11 बूथों से डिलीवरी शुरू की जाएगी। तो पहले जो है 11 बूथों पे जो है ये डिलीवरी शुरू की जाएगी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस मोटर्स कंपनी को जनवरी मार्च तिमाही में उसे नौ हज़ार आठ सौ तिरसठ दशमलव तिहत्तर करोड़ रुपए का कंसोलिडेटेड घाटा हुआ है? तो हमारे ऑप्शंस क्या हैं? Honda Motors, Hyundai Motors, Maruti Suzuki Motors या फिर टाटा मोटर्स। तो इसका आंसर क्या है? टाटा मोटर्स। तो क्या कहते हैं, टाटा मोटर्स को इस वित्त वर्ष की जनवरी मार्च तिमाही में नौ हज़ार आठ सौ तिरसठ दशमलव तिहत्तर करोड़ रुपए का कंसोलिडेटेड घाटा हुआ है, जबकि पिछले वर्ष इस तिमाही में कंपनी को ग्यारह सौ आठ दशमलव छियासठ करोड़ रुपए का शुद्ध लाभ हुआ था। तो पिछले वर्ष जो था जनवरी से मार्च में जो टाटा मोटर्स को था वो ग्यारह सौ आठ दशमलव छियासठ करोड़ का फ़ायदा हुआ था और इस साल जो है नौ हज़ार आठ सौ तिरसठ दशमलव तिहत्तर करोड़ रुपए का जो है घाटा हुआ है। तो देखिए कितना मतलब फ़र्क है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, स्वास्थ्य देखभाल आपूर्ति अपडेट प्रदान करने के लिए किस पोर्टल की शुरुआत की गई है? तो हमारे ऑप्शंस हैं आरोग्य पथ, अपडेट पथ, आपूर्ति पथ या फिर स्वास्थ्य पथ।
तो हमारा आंसर क्या है? आरोग्य पथ। तो क्या कहते हैं, स्वास्थ्य देखभाल आपूर्ति अपडेट प्रदान करने के लिए आरोग्य पथ पोर्टल की शुरुआत की गई है, जो कि विनिर्माताओं, आपूर्तिकर्ताओं और ग्राहकों को सहायता देगा, जिसका उद्देश्य वर्तमान और नवीनतम लॉन्च के बारे में जागरूकता फैलाना भी है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, एशियाई चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाली गोमती मारीमुथु पर किस वर्ष के लिए प्रतिबंध लगा दिया गया है? तो जो एशियाई चैंपियन है और गोल्ड मेडल जीतने वाली जो गोमती हैं उन पर उन उन पर जो है किस वर्ष के लिए प्रतिबंध लगा दिया गया है? तो हमारे ऑप्शन है दो वर्ष, चार वर्ष, छः वर्ष, आठ वर्ष, मतलब कितने वर्षों के लिए उन पर जो है प्रतिबंध लगा दिए गए। तो हमारा आंसर क्या है? चार वर्ष। तो क्या कहते हैं, एशिया चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाली गोमती मारीमुथु पर चार वर्ष के लिए प्रतिबंध लगा दिया गया है। साथ ही उनसे गोल्ड मेडल भी वापस ले लिए गए हैं। वर्ष 2019 में आयोजित की गई एशियाई चैंपियनशिप एनाबॉलिक स्टेरॉयड नैंड्रोलोन के इस्तेमाल के लिए इस इकतीस वर्षीय एथलीट का टेस्ट पॉजिटिव पाया गया था। तो इसका मतलब जो है उनका जो डोप टेस्ट था वो पॉजिटिव पाया गया था। इस इसके कारण जो है उनका जो जो इकतीस वर्षीय जो गोमती मारीमुथु है उन पर जो है डोप टेस्ट का आरोप लगा। इसके कारण उन पर उनका जो गोल्ड मेडल है वो उनसे छीन लिया गया है और चार वर्ष के लिए उन पर जो है प्रतिबंध लगा दिया गया है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, बीसीसीआई के केंद्रीय अनुबंध में शामिल पांच भारतीय क्रिकेटरों को किसने नोटिस जारी किया है? तो हमारे ऑप्शन हैं आईसीसी, नाडा, पीसीबी या फिर एसीबी। तो हमारा ऑप्शन आंसर क्या है? नाडा। तो क्या कहते हैं, बीसीसीआई के केंद्रीय अनुबंध क्रिकेट में शामिल पांच भारतीय क्रिकेटर केएल राहुल, चेतेश्वर पुजारा और रविंद्र जेड़ा रविंद्र जडेजा, स्मृति मंधाना और दीप्ति शर्मा को अपने रहने के स्थान के बारे में जानकारी देने में असफल रहने पर नोटिस जारी किया है। तो ये पांच खिलाड़ी हैं, तो इन इन पांच खिलाड़ियों ने जो जहाँ पर ये रह रहे हैं उन इन्होंने जो है नाडा को जानकारी नहीं दी कि हम कहाँ पर रह रहे हैं, तो इसके लिए उन पर जो है नोटिस जारी किया गया है। तो अगला क्वेश्चन क्या है, 16 जून को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो 16 जून को वर्ल्ड में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो 16 जून से बात याद आई कि आज मेरा जन्मदिन भी है, तो अगर आप आप चाहे तो मुझे कमेंट बॉक्स में विश भी कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए इस क्वेश्चन के जो है ऑप्शंस देख लेते क्या है। तो हमारा पहला ऑप्शन क्या है? अंतर्राष्ट्रीय अमेरिकी बाल दिवस, अंतर्राष्ट्रीय ऑस्ट्रेलियाई बाल दिवस, अंतर्राष्ट्रीय जापानी बाल दिवस या फिर अंतर्राष्ट्रीय अफ्रीकी बाल दिवस। तो हमारा आंसर क्या है? अंतर्राष्ट्रीय अफ्रीकी बाल दिवस। तो 16 जून को विश्व भर में अंतर्राष्ट्रीय अफ्रीकी बाल दिवस यानी international day of the African child मनाया जाता है। सबसे पहले अफ्रीकी यूनिटी संगठन द्वारा मनाए जाने वाले इस दिवस को 16 जून 1976 को दक्षिण अफ्रीका के टोयोटा में बेहतर शिक्षा अधिकार के लिए छात्रों द्वारा किए गए प्रदर्शन की स्मृति में मनाया जाता है। तो देखिए स्टैटिक जीके के क्वेश्चन भी इसमें आएंगे, तो इनको भी अच्छे से याद करिए, सभी एग्जाम में काम आ सकते हैं, गवर्नमेंट एग्जाम में भी और बैंकिंग एग्जाम में। बैंकिंग एग्जाम में आपको current affairs आएंगे और जो आप दूसरे एग्जाम देंगे गवर्नमेंट के या कोई और, तो उसमें भी जो है आपको ये स्टैटिक स्टैटिक जी के क्वेश्चन भी काम आएंगे। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अगला क्वेश्चन है, इंटेक के मुताबिक भारत के किस राज्य की महानदी में 500 वर्ष पुराना 60 फीट का डूबा हुआ मंदिर मिला है? तो इंटेक के मुताबिक है जो भारत के किस राज्य में जो महानदी है, भारत के किस राज्य की जो महानदी उसमें जो है 500 वर्ष पुराना 60 फीट जो डूबा हुआ मंदिर उस पर जो है मिला है। तो वो कौन सी महानदी है, कौन से राज्य की महानदी है? तो हमारे ऑप्शन है केरल, गुजरात, महाराष्ट्र या फिर उड़ीसा। तो हमारा आंसर क्या है? उड़ीसा। तो क्या कहते हैं, Indian National Trust for Art and Culture Heritage INTACH के मुताबिक भारत के उड़ीसा राज्य की महानदी में 500 वर्ष पुराना 60 फीट डूबा हुआ मंदिर मिला है। तो इंटेक की फुल फॉर्म क्या है ये याद रखनी है आपको, Indian National Trust for Art and culture culture Heritage. ठीक है, और हाल में परियोजना के तहत इसका पता लगाया गया है। तो ये जो 500 वर्ष पुराना मंदिर है, तो ये जो है परियोजना के तहत इसका जो है पता लगाया गया है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने हाल ही में पहली बार किस महिला को स्पेस फ्लाइट प्रोग्राम का प्रमुख नियुक्त किया है? तो अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी जो नासा है, नासा ने जो पहली बार किस महिला को जो है स्पेस फ्लाइट प्रोग्राम का प्रमुख नियुक्त किया है? तो हमारे ऑप्शंस हैं Lily James, Alexa Hale, Kathy Lueders या फिर जूली कॉस्टर। तो इसका आंसर क्या है?
कैथी ल्यूडर्स। तो क्या कहते हैं, अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने हाल ही में पहली बार कैथी ल्यूडर्स को महिला को स्पेस फ्लाइट प्रोग्राम का प्रमुख नियुक्त किया है, जो कि वर्ष उन्नीस सौ बानवे से ही नासा से जुड़ी हुई हैं। तो ये जो कैथी हैं ये उन्नीस सौ बानवे से ही जो है नासा के साथ जो है कांटेक्ट में है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, 20 साल की एथलीट हिमा को असम सरकार ने खेल मंत्रालय की सिफारिश से किस पुरस्कार के लिए नामित किया है? तो ये हिमा हिमा दास हैं, ये जो है एथलीट हैं, तो इनका जो है असम सरकार ने खेल मंत्रालय की सिफारिश से किस पुरस्कार के लिए जो इनको नामांकित किया गया है? तो हमारे ऑप्शंस हैं पद्मश्री, पद्म भूषण, खेल रत्न या फिर भारत रत्न। तो इसका आंसर क्या है? खेल रत्न। तो 20 साल की एथलीट हिमा दास को असम सरकार ने खेल मंत्रालय की सिफारिश से खेल रत्न पुरस्कार के लिए जो है नामांकित किया गया है। इस पुरस्कार के लिए इस वर्ष रोहित शर्मा जो कि क्रिकेटर हैं और नीरज चोपड़ा जो कि जैवलिन थ्रो के खिलाड़ी हैं और विनेश फोगाट जो कि रेसलिंग के खिलाड़ी हैं और मनिका बत्रा जो टेबल टेनिस के खिलाड़ी हैं और रानी रामपाल को भी नामांकित किया गया है। ठीक है, तो इनको भी आपको याद रखते कि कौन सा खिलाड़ी कौन से खेल से जुड़ा हुआ है। ठीक है, चलिए आज का आखिरी क्वेश्चन देखते हैं क्या है। तो आज का आखिरी क्वेश्चन है, नोवाक जोकोविच के द्वारा कराए गए चैरिटी टूर्नामेंट एड्रिया टूर के पहला लेग किस खिलाड़ी ने जीता है? तो नोवाक जोकोविच किस खिलाड़ी से, किस खेल से संबंधित हैं? तो ये टेनिस के खेल से संबंधित हैं। तो इस क्वेश्चन के जो हमारे ऑप्शन है क्या है, टाई ब्रेकर, राफेल नडाल या फिर डोमिनिक थिएम या फिर लिएंडर पेस। तो हमारा आंसर क्या है? डोमिनिक थिएम। तो कोरोना वायरस के बीच सर्बिया के नोवाक जोकोविच के द्वारा कराए गए चैरिटी टूर्नामेंट एड्रिया टूर का पहला लेग वर्ल्ड नंबर तीन डोमिनिक थिएम ने फिलिप क्राजिनोविक को चार तीन सात दो दो चार चार दो से हराकर जीत लिया है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपको मतलब नोवाक जोकोविच के बारे में याद रखना है कि नोवाक जोकोविच जो है टेनिस के खिलाड़ी हैं और किस देश से संबंधित है, तो ये सर्बिया शहर से संबंधित है। ठीक है, सर्बिया शहर से मतलब रहने वाले हैं। ठीक है, तो ये थे हमारे आज के 16 जून के क्वेश्चंस। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, तो को शेयर ज़रूर किया कीजिए। चलिए मिलते हैं मेरे अगली वीडियो के साथ। Thank you.